Good day friends, my name is Saurabh Kulkarni. I hope you have seen my previous lecture on electricity. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है इलेक्ट्रिसिटी पर तो आप ज़रूर देखिएगा और उसके बाद ही इस वीडियो को आप देखना, तभी आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके, और अगर आपने ये चैनल जो है मेरा PHYSICS MADE EASY with Saurabh Kulkarni, तो ये अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। ओके, क्योंकि हर दिन हम इससे रिलेटेड वीडियोस, अम, इस चैनल पर मैं अपलोड करने वाला हूँ। तो सभी वीडियोस का लेटेस्ट अपडेट के लिए आप इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन पर आप, अ, क्लिक कर सकते हो। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक के next. So up to last lecture we completed electric charge, electric current, potential difference. In this lesson we will study Ohm's law and factors on which resistance of conductor depends. Okay, तो आज के लेसन में ये जो बीट है ओम्स लॉ, ये सबसे इंपॉर्टेंट बीट है। इसके ऊपर एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए, इस कारण बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा इस बीट को। लेकिन इस बीट पर जाने से पहले हम कुछ कल के जो कंसेप्ट है उनको करते हैं। जैसे कल मैंने आपको फर्स्ट बीट बताया था इलेक्ट्रिक चार्ज, जैसे पता होगा आपको the fundamental property of body by virtue of which it produces electric और magnetic field around it is called as charge. तो चार्ज का बेसिक डेफिनेशन था। चार्ज के दो टाइप थे, एक थे positive charge, negative charge. Whenever neutral body donates the electron it acquires positive charge, and whenever neutral body gains the additional electron then it acquires negative charge. Okay, charge is measured with the instrument called as electroscope. Charge on one electron is given by 1.6 into 10 raised to minus 19 coulomb. Okay, और Q is equal to NE, this is the formula to find out the charge. इसे क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज कहा जाता है। Charge on any body is always integral multiple of electronic charge E. E मतलब इलेक्ट्रॉनिक चार्ज मतलब एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है उसका वैल्यू को इलेक्ट्रॉनिक चार्ज कहा जाता है, और कितना वैल्यू होता है उसका 1.6 point six into ten raise to minus nineteen coulomb. तो स्टार्ट करते हैं हम नेक्स्ट बिट को, जिसका नाम है फ्री इलेक्ट्रॉन। तो जैसे आपको पता होगा लास्ट लेक्चर मैंने आपको पढ़ाया था फ्री इलेक्ट्रॉन्स मतलब कोई भी मेटल के अंदर बहुत सारे एटम्स होते हैं और ये एटम के अंदर अलग-अलग टाइप के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जैसे ये जो इलेक्ट्रॉन इसे ऑर्डिनरी इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं हम, क्योंकि ये जस्ट न्यूक्लियस के अराउंड रिवॉल्व करते हैं। ओके, उसके बाद ये जो इलेक्ट्रॉन इसे हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। क्यों कहते हैं हम इसे? क्योंकि ये लास्ट ऑर्बिट में मूव करता है इस वजह से। Okay, so electron contain in last orbit is called as valence electron. Okay, तो ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन अगर किसी वजह से एक्सटर्नली एनर्जी गेन करते हैं, जैसे यहाँ पर दिखा है मैंने डायग्राम में, तो एक्सटर्नली अगर एनर्जी गेन कर दे कोई अगर एटम, तो at that time valence electron वो एनर्जी को कैप्चर कर लेते हैं। ओके, और उनका जो एनर्जी है वो बढ़ जाता है। पहले इन एनर्जी इनका ज़्यादा होता है क्योंकि ये लास्ट ऑर्बिट में मूव करते हैं इस वजह से, और एक्सटर्नली एनर्जी गेन करने से इनका एनर्जी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। इस कारण ये इलेक्ट्रॉन अपने एटम को ही छोड़कर बाहर निकल जाता है और क्या बोल के एक्ट होता है, free electron. So Valence electron gains the additional energy, then it leave the atom and acts as a free electron. Okay, तो ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन कोई भी कंडक्टर के अंदर कैसे मूव करते हैं? रैंडमली, कहीं पर भी जा सकते हैं जिस जहाँ पर उनका मन करे। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है, inside the conductor there are very large number of free electrons are present, while in insulator very few free electrons are present. तो फ्यू इलेक्ट्रॉन से किसी सब्सटेंस को कंडक्टर या फिर इंसुलेटर बनाते हैं। कोई भी स्ट्रक्चर को अगर हमें कंडक्टर बनाना हो तो उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स होना ज़रूरी होता है। तो कंडक्टर के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स का नंबर बहुत ज़्यादा होता है, वेरी लार्ज होता है, और वही इंसुलेटर के अंदर बहुत ही कम होता है। ओके, या होता ही होता भी नहीं है ऐसा बोला तो भी चलता है। ठीक है, नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक करंट। ये भी एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था जो कल पढ़ाया था मैंने आपको। The amount of charge flowing through a particular area in unit time is called electric current. Electric current पता होगा आपको, flow of charge per unit time is called as electric current. So electric current I is equal to charge upon time आ जाएगा। So I is equal to Q by T. ठीक है, तो आई मतलब करंट है, तो ये करंट हम किस में मेजर कर रहे हैं? एम्पियर। ठीक है, क्यू मतलब चार्ज है, इसे हम किसमें मेजर करें? कूलम्स में। टी मतलब टाइम है जिसे हम मेजर करें सेकंड्स में। So one ampere is equal to आ जाएगा one coulomb upon one second. तो वन एम्पियर का डेफिनेशन हमें एग्जाम में आता है, क्या बता सकते हैं हम? If one coulomb of charge flows for one second then the amount of current is one ampere. अगर एक कूलम चार्ज किसी वायर के अंदर एक सेकंड के लिए फ्लो होता है तो उस वायर में कितना करंट पास हो रहा है? वन एम्पियर। तो वन एम्पियर या करंट का वैल्यू बहुत बड़ा होता है, इस कारण हमें करंट को अगर छोटे वैल्यू में मेजर करना है तो एट the time उसके हम दो यूनिट्स को यूज़ करते हैं। वन मिली एम्पियर जिसे एम इंटू एस से डिनोट किया जाता है, one milli ampere is equal to ten raise to minus three ampere and this symbol is called as micro. So one micro ampere is equal to ten raise to minus six ampere. Okay, current measure करने का जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसका नाम होता है एमीटर, और एमीटर हमेशा सर्किट में कैसे कनेक्ट किया जाता है? सीरीज में। तो याद रखना ये चीज़ को, बहुत इंपॉर्टेंट बिट है। इसके बाद मैंने आपको नेक्स्ट बिट पढ़ाया था potential difference. Okay, potential difference मतलब क्या होता है? कोई भी वायर के अंदर जब हम, अ, बैटरी अप्लाई करते हैं तो एट the time जो वायर के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं ये सब किस ओर जाने की कोशिश करते हैं? Towards the positive terminal of the battery. Okay, तो एक फोर्स की वजह से वो खींचे चले जाते हैं towards the positive terminal of the battery, और उस फोर्स को ही क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जो बैटरी जनरेट करता है। ओके, तो इस फोर्स की वजह से जो चार्ज पार्टिकल्स है वो एक जगह से दूसरी जगह मूव होते हैं और इस कंडीशन में वो कुछ ना कुछ वर्क क्रिएट करते हैं, और उस वर्क को ही क्या कहा जाता है? Potential difference. तो पोटेंशियल डिफरेंस को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? The amount of work required to move unit positive charge from one point to another point is called potential difference. Potential difference is denoted by V and V is equal to आ जाएगा work done W upon charge Q. So V is equal to W by Q. Okay, so one volt is equal to आ जाएगा one joule upon one coulomb. Okay, so वन वोल्ट को हम डिफाइन कर सकते हैं, ये भी डेफिनेशन वन मार्क्स के लिए आ सकता है। Potential difference between two points in a current carrying conductor is one volt when one joule of work is done to move a charge of one coulomb from one point to another point. तो एक कूलम चार्ज को हमें मूव करना है वन जूल वर्क देकर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट, तो एट that time वहाँ पर कितना पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होने वाला है, वन वोल्ट का। So this is the definition of one volt. Okay, potential difference measure करने के लिए हम जो डिवाइस यूज़ करते हैं उसका नाम होता है वोल्ट मीटर। याद रखना, करंट एमीटर से मेजर करते हैं आप, पोटेंशियल डिफरेंस वोल्ट मीटर से, ठीक है। और वोल्ट मीटर ऑलवेज हम पैरेलल में कनेक्ट करते हैं between the two points at which we want to measure the potential difference. Okay, तो यहाँ तक मैंने आपको लास्ट लेक्चर पढ़ाया था और इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल भी मैंने लास्ट लेक्चर आपके साथ डिस्कस किए थे और कुछ टास्क भी मैंने आपको दिया था। मुझे लगता है कि आपने वो ज़रूर सॉल्व किया होगा। ओके, नहीं किया है तो जल्दी से कर दो, तभी आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब इस टॉपिक के सबसे बड़े बिट की ओर जाने वाले हम ओम्स लॉ, लेकिन उसके पहले आपको पता होगा जो भी इलेक्ट्रिकल सिम्बॉल्स है उनका हम एक कलेक्शन देखते हैं यहाँ पर। तो ये कुछ इलेक्ट्रिकल सिम्बॉल्स है जो हम डायग्राम्स निकालते वक्त यूज़ करने वाले। जैसे इलेक्ट्रिक सेल का पता होगा आपको, इलेक्ट्रिक सेल को हम इस सिंबल से डिनोट करते हैं। एक बड़ा वाला लाइन होता है जिसे हम प्लस से डिनोट करते हैं और छोटा वाला लाइन माइनस से, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है बैटरी। बैटरी मतलब भी क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ सेल। एक सेल की जगह अगर हम दो तीन सेल अगर निकालते और फर्स्ट सेल के फर्स्ट बिगर लाइन को हम पॉजिटिव दे दें और लास्ट सेल के छोटे लाइन को अगर निगेटिव दे दे तो ये सिस्टम क्या बन जाता है, battery. Battery is nothing but the combination of cell. तो ये बैटरी डिनोट करने का सिंबल है। उसके बाद नेक्स्ट है प्लग की और स्विच। तो स्विच अगर ओपन रहा तो ब्रैकेट देना और ब्रैकेट के अंदर डॉट नहीं रहेगा, इसका मतलब ये कि ये स्विच ओपन है, ओपन है मतलब बंद है। और उसके बाद प्लग की स्विच क्लोज्ड अगर रहा, क्लोज्ड मतलब अगर ये बटन अगर चालू हो जाता है तो एट that time वहाँ पर डॉट देना, तो इसे प्लग की कहा जाता है। जनरली ये लैब में यूज़ किया जाता है कुछ एक्सपेरिमेंट करते वक्त। उसके बाद वायर जॉइंट, दो वायर के बीच अगर जॉइंट हो तो एट that time ऐसा सिंबल डिनोट किया जाता है ये सर्कल से। और दो वायर जस्ट एक दूसरे के ऊपर से क्रॉस कर रहे हैं लेकिन वो इंटरनली एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है, तो एट that time ऐसा बाईपास करके एक वायर को दिखाना पड़ता है। So this system is called as wire crossing without joining. Okay, इसके बाद नेक्स्ट इलेक्ट्रिक बल्ब है। तो इलेक्ट्रिक बल्ब को ये डायग्राम नहीं निकाला तो चलेगा, ये थोड़ा हार्ड लगेगा आपको, जस्ट ऐसे निकालना है, एम जैसा सिंबल निकालना। ओके, तो इसे हम इलेक्ट्रिक बल्ब कह सकते हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है रजिस्टर ऑफ रेजिस्टेंस आर। तो रेजिस्टेंस ये कंसेप्ट मैंने आपको पढ़ाया नहीं, थोड़ी देर में पढ़, पढ़ने वाले हम, लेकिन ये सिंबल आप ज़रूर याद रखिएगा। रेजिस्टेंस are से हम डिनोट करते हैं और उसका सिंबल जो होता है वो कुछ ऐसा होता है, ठीक है। जिगजैग लाइन से निकालना है आपको ऐसे।
इसके बाद नेक्स्ट है वेरिएबल रेजिस्टेंस और रियोस्टैट। ये रेजिस्टेंस का वैल्यू अगर चेंज होता हो तो एट that time उसे ऐसे सिंबल से और एक बीच में एरो से डिनोट किया जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है एमीटर। एमीटर को हम, जैसे आपको पता होगा एमीटर किसके लिए मेजर यूज करते हैं हम, to measure the electric current. तो इलेक्ट्रिक करंट मेजर करने वाला जो डिवाइस है वो एमीटर है। तो इस एमीटर को हम सर्कल के अंदर ए लिखते हैं, एक तरफ प्लस दूसरी तरफ minus. So this is the symbol for ammeter. उसके बाद वोल्ट मीटर का आएगा ब्रैकेट के अंदर, मतलब सर्कल के अंदर वी, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस। सो ये सिंबल याद रखना जब कभी भी हम डायग्राम निकालेंगे एट the time इस, हम इसे यूज़ वाले। अब इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक इस टॉपिक का Ohm's law. Okay, scientist Ohm's ने बताया हुआ ये लॉ है। सबसे पहले आप इस डायग्राम की ओर कॉन्सेंट्रेट करो। ये डायग्राम हमारे इलेक्ट्रिक सर्किट से बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन करता है। कैसे करेगा आप देखो, एक टैंक है जो अपर हाइट पर रखा है, एक दूसरा टैंक है जो लोअर हाइट पर रखा है, ठीक है। तो अगर हम इन दोनों को पाइप से कनेक्ट करते हैं तो बताओ मुझे पानी कहाँ से कहाँ जाएगा। ज़रूर पानी ऊपर के बीकर से नीचे के बीकर में जाने वाला है। ऊपर का बीकर ज़्यादा हाइट पर होने के कारण इसका पोटेंशियल ज़्यादा होगा और जो छोटा बीकर है वो कम हाइट पर होने के कारण ऊपर से पानी नीचे की ओर जाने वाला है। ओके, क्यों होता है ऐसा? क्योंकि इन दोनों के बीच हाइट का डिफरेंस है, ठीक है। इन दोनों के बीच का अगर हम हाइट का डिफरेंस अगर कम कर दें, ठीक है, दोनों का अगर सेम लेवल पर अगर हम रख देते हैं तो क्या मुझे बताओ उस सिचुएशन में पानी पास होगा एक बीकर से दूसरे बीकर? इसका आंसर डेफिनेटली नहीं होगा, क्योंकि अगर ये दो बीकर को हम सेम हाइट पर लाते हैं तो दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाएगा, इस कारण वहाँ पर पानी का फ्लो होने ही नहीं वाला है। ओके, तो यहाँ पर पानी के फ्लो को करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? इन दोनों बीकर्स के बीच का हाइट का डिफरेंस। हम इन दोनों बीच बीकर के बीच में अगर हाइट डिफरेंस और बढ़ाते हैं तो एट the time ये पानी का जो फ्लो है वो और बढ़ने वाला है। और कल ही मैंने आपको बताया था फ्लो इस वर्ड को हम किससे रिप्लेस कर सकते हैं? करंट से। फ्लो मतलब ही करंट है। तो जैसे जैसे हम इन दोनों के बीच का हाइट का डिफरेंस बढ़ाते चले जाएँगे एट that time इस पानी का फ्लो बढ़ने वाला है ऊपर से नीचे जाते वक्त। ओके, मतलब ही करंट बढ़ने वाला है। मतलब जितना हम हाइट का डिफरेंस इन दो बीकर्स के बीच में बढ़ाने वाले हैं उतना ही वाटर करंट यहाँ पर बढ़ने वाला है। तो एग्जैक्टली सेम सिचुएशन हमारे इलेक्ट्रिक सर्किट में ऑकर होता है। अगर हम बैटरी का जो पोटेंशियल डिफरेंस है, ओके, जो मैंने कल पढ़ाया था आपको पोटेंशियल डिफरेंस, तो बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस हम बढ़ा देते हैं अगर, ओके, और तो एट the time उस बैटरी से निकलने वाला जो करंट है वो भी बढ़ जाता है। ओके, मतलब जैसे जैसे हम बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाते हैं एग्जैक्टली उसी वजह से करंट भी बढ़ता है। अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस कम करते चले जाते हैं तो करंट भी कम होता है। ओके, तो यही कहता है हमें Ohm's law. Okay, the electric current flowing in a metallic conductor is directly proportional to the potential difference applied between its terminals.
Provided physical conditions of the conductor such as length, area, material and temperature remains constant. मतलब क्या कहता है हमें ये लॉ, अच्छे से समझ लो। इलेक्ट्रिक करंट जो फ्लो हो रहा है किसी भी कंडक्टर के अंदर, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसके अंदर अप्लाई करने वाले पोटेंशियल डिफरेंस से। ओके, मतलब अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाते हैं तो करंट भी बढ़ने वाला है, अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस को कम करते हैं तो करंट भी कम होने वाला है। This type of proportionality is called as directly proportional. Okay, so जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है जिसे हम वी से डिनोट करते हैं, ओके, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है करंट I से। So V is directly proportional to I. लेकिन ये कब वैलिड है, ये कंडीशन कब एप्लीकेबल है, जब वायर का लेंथ, एरिया, मटेरियल और टेम्परेचर क्या होना ज़रूरी है, कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब वो चेंज नहीं होने चाहिए, तभी हम ये लॉ लिख सकते हैं। ओके, तो इसे एक शॉर्ट फॉर्म की तरह याद रखना, एल ए एम टी। इस वजह से मैंने इन पॉइंट्स को मार्क किया है। तो अगर आपको ये याद रखने में दिक्कत आ जाए या कभी आप एक क्वांटिटी भूल जाए तो एक कोड वर्ड याद रखना, L A M T. L A M T, ये अगर चार पैरामीटर कांस्टेंट हो, at that time only we can able to say that potential difference V is directly proportional to I. अगर इसमें से एक भी पैरामीटर चेंज हुआ तो V is not directly proportional to I. Always remember this thing. Okay, so V is directly proportional to I होगा। ओके, तो अगर ये प्रोपोर्शनलिटी साइन निकाल दें हम तो किसी कांस्टेंट के साथ हमें इसे मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ओके, और वो कांस्टेंट होगा आर। ठीक है, तो इस आर को क्या कहा जाता है, रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर। इस कांस्टेंट का नाम है रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर। और ये रेजिस्टेंस मतलब क्या होता है, opposition to flow of current. Current को अपोज करने वाला जो फैक्टर है उसे रेजिस्टेंस कहा जाता है। ओके, वी मतलब पोटेंशियल डिफरेंस, आई मतलब करंट और आर मतलब रेजिस्टेंस। ठीक है, तो अगर हम इन टर्म्स ऑफ आर अगर ये फॉर्मूला निकाल देते हैं तो क्या आएगा, वी बाय आई। ठीक है, तो याद रखना वी इज इक्वल टू क्या आएगा, I R, R is equal to क्या आएगा, वी बाय आई, और I is equal to क्या आएगा, वी बाय आर. तो ये थ्री फॉर्मूलेज है ओम्स लॉ के, तीनों भी फॉर्मूले हमें अलग-अलग कंडीशंस में लगते हैं। तो ये तीनों भी फॉर्मूले आप कभी भी नहीं भूलना चाहते हो तो आप उसके लिए ये ट्रायंगल की ओर देखिएगा। ये ट्रायंगल हमें कभी भी ओम्स लॉ को भूलने नहीं देगा। अगर आप अब भूलने का कोशिश भी करोगे तभी भी आप, अ, ओम्स लॉ को नहीं भूल पाओगे। ओके, अगर ये ट्रायंगल आप, अ, आंखों के सामने लाओगे तो ठीक है, वी ऊपर लिखना इस ट्रायंगल में, आई यहाँ पर रहेगा, आर यहाँ पर रहेगा। ठीक है, अब जिस क्वांटिटी का हमें फॉर्मूला चाहिए उसके ऊपर हाथ रखो। जैसे मैंने वी के ऊपर अगर यहाँ पर हाथ रख दिया तो मुझे क्या दिखाई दे रहा है नीचे, I R. तो इस वजह से वी का फॉर्मूला आएगा I R. Okay, like that. I के ऊपर अगर मैं हाथ रख दूँ तो मुझे क्या दिखाई देगा, वी बाय आर. तो इस वजह से आई का फॉर्मूला क्या आएगा, V by R. Like that. मुझे अगर आर का फॉर्मूला चाहिए तो मैं आर के ऊपर हाथ रखने वाला हूँ, तो मुझे आर का फॉर्मूला क्या मिलेगा, V by I. So this is called the Ohm's law. V is equal to I R, I is equal to V by R and R is equal to V by I. Okay, तो कोई भी अगर टर्म आ जाए ओम्स लॉ का तो ये ट्रायंगल ज़रूर याद कीजिएगा, आपको ज़रूर वो फॉर्मूला याद आ जाएगा। ठीक है, तो ये आर जो क्वांटिटी है रेजिस्टेंस, इसे मेजर करते हैं हम ओम्स में। ये जो ऑक्टोपस जैसा साइन नज़र आ रहा है इसे ओम कहा जाता है। ठीक है, ये ओम सिंबल है रेजिस्टेंस के एसआई यूनिट को डिनोट करने का। ओम ये साइंटिस्ट का नाम है जिन्होंने हमें ये लॉ बताया। ओके, तो ये सिंबल हम उसे डिनोट करने के लिए यूज़ करते हैं, वन ओम। कैसे रीड करना है इसे, ohm. Okay, so one ohm is equal to, बताओ मुझे आप, R is equal to V by I, तो पोटेंशियल डिफरेंस वी हम किससे मेजर करते हैं, वोल्ट से। So one volt upon one ampere. So one ohm का वैल्यू क्या मिलेगा हमें, one volt upon one ampere. तो वन ओम का भी डेफिनेशन आपको पूछा जाता है। One ohm is the resistance generated when one volt potential difference applied across the conductor and one ampere current flowing through that conductor. So this is the concept related to the Ohm's law and one ohm resistance. Okay, I hope, uh, आपको ये समझ में आ गया होगा। ओके, तो जाते हैं हम इस टॉपिक के नेक्स्ट बिट। नेक्स्ट बिट है इस टॉपिक का रेजिस्टिविटी। ठीक है, जैसे पिछली बार आपको मैंने बताया कि रेजिस्टेंस चेंज होता है अगर लेंथ, एरिया, मटेरियल, टेम्परेचर अगर चेंज होता है तो। ठीक है, तो रेजिस्टेंस ये एक चेंजेबल क्वांटिटी है। ठीक है, तो मुझे अगर दो वायर का रेजिस्टेंस मेजर करना हो, ओके, तो um, मुझे उन वायर्स का लेंथ, उन वायर्स का एरिया, उन वायर का टेम्परेचर पता होना बहुत ज़रूरी है, तभी मैं उसका एग्जैक्टली रेजिस्टेंस निकाल सकता हूँ। ओके, तो रेजिस्टेंस ये एक वेरिएबल क्वांटिटी है जो अलग-अलग पैरामीटर से वेरी हो सकता है, जैसे लेंथ, मास, एरिया और टेम्परेचर। अगर ये चारों में से एक भी पैरामीटर अगर चेंज हो जाए किसी वायर के अक्रॉस, तो एट the time उसका रेजिस्टेंस भी क्या होने वाला है, चेंज होने वाला है। तो हमें अगर दो क्वांटिटी को कंपेयर करना हो तो फिक्स क्वांटिटी चाहिए होता है, और वो फिक्स क्वांटिटी हमें कौन सा मिलेगा, रेजिस्टिविटी। ओके, रेजिस्टिविटी को कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं, देखो, we know that resistance of conductor depends on length, area and material. Okay, but, uh, अगर हम इसको ऑब्जर्व करते हैं, precise measurement shows that the uniform metallic conductor, uh, resistance of a uniform metallic conductor is directly proportional to length and inversely proportional to the area of cross section. Okay, तो रेजिस्टेंस जो रहेगा वायर का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आता है लेंथ को और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आता है एरिया को। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल न्यूमरेटर में लिखना और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल डिनोमिनेटर में। ऐसा बीट आपने ओम्स, अपना यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल लॉ में आपने ज़रूर स्टडी किया होगा नाइन्थ में। ओके, तो ये वही कंसेप्ट है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का। तो दोनों प्रोपोर्शनलिटी को क्या हम कंबाइनली लिख सकते हैं, R is directly proportional to L and R is inversely proportional to A. So R is directly proportional to आ जाएगा L by A. तो अगर ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हम निकाल दें तो हमें यहाँ पर एक कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और वो कांस्टेंट कुछ ऐसा रहेगा। ओके, इस वे से उसका सिंबल लिखना। ओके, तो इस सिंबल को रो कहा जाता है, आर एच ओ, तीनों वर्ड एक साथ बोलना, इसका प्रोनाउंसिएशन रो आ जाएगा। Okay, so R is equal to rho Into L by A. So this is the formula for resistance. Okay, where rho is called as constant of proportionality and it is called as electrical resistivity, okay, of the material of the conductor. तो रेजिस्टिविटी कहा जाता है इस सिंबल रो को। तो इस रेजिस्टिविटी रो का क्या फॉर्मूला आएगा? देखो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला निकालते वक्त ए ऊपर चला जाएगा, एल नीचे जाएगा। So rho is equal to R A by L ऐसा कुछ आ जाएगा। तो इसका ऐसा यूनिट ऑफ रेजिस्टिविटी क्या आएगा? रो इज इक्वल टू, देखो अब इसका ऐसा यूनिट निकालते वक्त हमें रेजिस्टेंस का ऐसा यूनिट पता होना चाहिए, जो अभी बताया था मैंने ओहम। ओके, तो इस वजह से रेजिस्टेंस का ओहम आ गया। ए मतलब एरिया है, एरिया को हम किस में मेजर करते हैं? मीटर स्क्वायर। ओके, और नीचे लेंथ है तो उसे किसमें मेजर करेंगे हम? मीटर। तो ऊपर का मीटर स्क्वायर और नीचे का मीटर कट हो जाएगा। ओके, और क्या बचेगा? ओहम मीटर। तो ओहम मीटर ये बन जाएगा SI unit of resistivity. Always remember this. Okay, तो अब हमें रेजिस्टिविटी को डिफाइन करना है। तो रेजिस्टिविटी को डिफाइन करने के लिए हमें एक एक एग्जाम्पल से उसे डिफाइन करना होता है। और एग्जाम्पल कैसा रहेगा? एक वायर लेना पड़ेगा हमें, जिस वायर का एरिया आएगा वन मीटर स्क्वायर और लेंथ आएगा वन मीटर। ओके, तो ये दोनों वैल्यूज हम रेजिस्टिविटी के फॉर्मूले में पुट करने वाले हैं। तो एरिया वन मीटर स्क्वायर और लेंथ वन मीटर। तो ये पुट करने के बाद हमें फाइनल आंसर मिला rho is equal to R. मतलब इस सिचुएशन में, इस वायर की कंडीशन में रेजिस्टिविटी रो किसके साथ इक्वल आ रहा है? रेजिस्टेंस के साथ। तो रेजिस्टिविटी को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Resistivity of a conductor is defined as resistance of a conductor measured when wire having unit cross sectional area and unit length. तो वायर का जब एरिया वन मीटर स्क्वायर हो और वायर का लेंथ जब वन मीटर हो, तो एट दैट टाइम अगर हम वायर का रेजिस्टेंस अगर मेजर करते हैं तो उस रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस न कहते हुए हम क्या कहने वाले? रेजिस्टिविटी। सो रेजिस्टिविटीज को हम अनदर एक नाम दे सकते हैं स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, ऐसे भी उसे कहा जाता है क्योंकि ये एक स्पेसिफिक कंडीशन में रेजिस्टेंस मेजर किया जाता है। इस कारण resistivity is nothing but resistance measured when wire having unit cross sectional area and unit length. Okay, so this is the definition related to the. तो देखो अब कुछ रेजिस्टिविटी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हमें देखना है। The metals and alloys have very low resistivity in the range ten raise to minus eight ohm meter to ten raise to minus six ohm meter. तो रेजिस्टिविटी का रेंज दिया मेटल्स और अलॉयज के लिए। आपको पता होगा metals and alloys are good conductor of electricity. Okay, वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्यों होते हैं? क्योंकि उनका रेजिस्टिविटी कम होता है। रेजिस्टिविटी मतलब करंट को अपोज करने वाला फैक्टर, वो जितना हो उतना कम चाहिए। ओके, अगर एक पर्टिकुलर मटेरियल का रेजिस्टिविटी कम है तो वो बहुत ही अच्छा कंडक्टर है, और अगर एक पर्टिकुलर मटेरियल का रेजिस्टिविटी ज़्यादा है तो वो बहुत ही बैड कंडक्टर है, बहुत ज़्यादा बैड कंडक्टर रहेगा। ओके, तो resistivity of good conductor is lies between ten raise to minus eight ohm metre to ten raise to minus six ohm metre. Always remember this. Okay, like that insulator का, अ, जो रेजिस्टिविटी होता है, जैसे दो एग्जांपल है रबर एंड ग्लास। ओके, तो इनका resistivity ten raise to twelve to ten raise to seventeen, मतलब बहुत ही ज़्यादा होगा। तो बहुत ज़्यादा अगर पॉजिटिव वैल्यू में रेजिस्टिविटी रह जाता है तो वो मटेरियल इंसुलेटर होता है, और रेजिस्टिविटी बहुत कम रहा नेगेटिव पावर में, जैसे ten raise to minus eight to minus six, तो वो मटेरियल कंडक्टर होता है। कंडक्टर आपको पता होगा ऐसे सब्सटेंस जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने देते हैं, और इंसुलेटर मतलब ऐसे सब्सटेंस जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को पास होने नहीं देते। Okay, both resistance and resistivity of the material vary with temperature. Resistance हो या फिर रेजिस्टिविटी हो, दोनों भी टेम्परेचर चेंज हुआ तो क्या होते हैं, वेरी होते हैं। इस कारण ये नीचे एक चार्ट दिया आपको, ये चार्ट देते वक्त उन्होंने टेम्परेचर भी मेंशन किया है कि ये सभी जो वैल्यूज है हर एक मटेरियल के रेजिस्टिविटी के, ये वैल्यूज कब मेजर किए, at the temperature of 20 degree Celsius. Okay, तो देखो सिल्वर सबसे गुड कंडक्टर है अमंग ऑल दी सब्सटेंसेस, सभी हमारे जो नेचर में एग्जिस्ट करने वाले सब्सटेंस है उनमें सबसे अच्छा कंडक्टर सिल्वर है। ओके, और इसका resistivity 1.60 into ten raise to minus eight ohm metre है। लाइक that अब आपको यहाँ पर दिया है, तो सिर्फ रेंज समझ लो आप, इसे लर्न करने की कोई ज़रूरत नहीं आपको, ये ऐसे लर्निंग करने के लिए आपको कभी भी, अ, आएगा नहीं क्वेश्चन। ओके, जस्ट आपको बताना पड़ता है किसका रेजिस्टिविटी ज़्यादा है किसका कम है। जैसे इंसुलेटर का रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो पॉजिटिव पावर में है, और कंडक्टर का रेजिस्टिविटी बहुत कम है क्योंकि वो निगेटिव पावर में। ओके, और अलॉय का रेजिस्टिविटी उनके बीच में लाई करता है। ओके, कंडक्टर जितना कम भी नहीं और इंसुलेटर जितना ज़्यादा भी नहीं। तो this is the concept related to the resistivity of conductor, alloys and insulator. तो नेक्स्ट बिट की ओर, तो अब इससे रिलेटेड हमें एक क्वेश्चन दिया है, why are the coils of electric toasters and electric irons made up of an alloy rather than pure metal. Pure metal का रेजिस्टिविटी कम होता है, अलॉय का थोड़ा ज़्यादा होता है, तभी भी हम जो हीटर्स और टोस्टर्स है उसमें हम ज़्यादातर जो कॉइल्स होते हैं वो किसके यूज़ करते हैं, अलॉयज़ के। इसका रीज़न क्या है, बहुत अच्छे से समझना, बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। रेजिस्टिविटी टेबल क्या शो करता है हमें, resistivity of an alloy is generally higher than that of the constituent metals. Okay, but alloy do not oxidize और burn readily at the higher temperature. For this reason they are commonly used in the electric heating devices like electric irons and toasters. तो always remember this point. Okay, क्योंकि क्या हो जाता है, अलॉय को कितना भी हीटअप करो आप वो ऑक्सीडाइज नहीं होते हैं, लेकिन मेटल को ज़्यादा हीटअप करने के बाद वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, एयर के ऑक्सीजन के साथ वो रिएक्ट करते हैं। इस प्रोसेस को ऑक्सीडेशन कहा जाता है। ऐसा ऑक्सीडेशन अलॉय का नहीं होता है, इस वजह से वो जलते नहीं है हायर टेम्परेचर पर, लेकिन मेटल जल सकते हैं। ओके, तो एक बार अगर वो कॉइल जल गया तो फिर उसका क्या काम। इस वजह से जो हीटर्स और टोस्टर के कॉइल से वो जनरली हम किसे यूज़ करते हैं, अलॉय से। किससे बनाते हैं हम उसे? अलॉय से। ओके, इसके बाद नेक्स्ट एक बीट है, tungsten is used for the filament of electric bulb. तो हमारा जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है, पुराने ज़माने में हम यूज़ करते थे येलोइश कलर का, तो वो जो बल्ब था उसके अंदर एक लाइन था जो चमकता था, वो लाइन को फिलामेंट ऑफ बल्ब कहा जाता है। और ये फिलामेंट जो बल्ब का होता है वो किससे हम यूज़ करते हैं? टंगस्टन से। उसके बाद aluminium and copper are generally used for the electrical transmission line because they are good conductor among all the substances. Okay, सभी सब्सटेंस में से आप ऑब्जर्व करो रेजिस्टिविटी का चार्ट, उसमें कॉपर और एल्यूमिनियम सबसे अच्छे कंडक्टर है। सबसे अच्छा कंडक्टर मैंने अभी बताया था आपको सिल्वर है, लेकिन सिल्वर आपको पता होगा इतना महँगा होता है, इस वजह से उसे हम ट्रांसमिशन लाइन में यूज़ नहीं कर सकते हैं, वरना जो चोर होंगे वो सबसे पहले तो ट्रांसमिशन लाइन के वायर ही चुरा लेंगे, क्योंकि बहुत कॉस्टलियर होता है सिल्वर, इस वजह से हम सिल्वर को नहीं यूज़ करते हैं। Rather than, uh, coppers and alu-, uh, aluminium metal are very cheaper than the silver, that's why in transmission line we are using copper and aluminium. तो ऐसा भी गिव रीजन आपको आ सकता है। इस बिट की ओर जाते हैं हम, कुछ न्यूमेरिकल देखना है। आज का जो पार्ट हमने देखा है उसके रिलेटेड। पहला है how much current will an electric bulb draw from 220 volt source if the resistance of the bulb filament is 1200 ohm. तो आपको पोटेंशियल डिफरेंस दिया है, ओके, एक बल्ब का, तो V is equal to आएगा 220 वोल्ट, ओके, 1200 ओहम। ओहम में क्या मेजर करते हैं हम? रेजिस्टेंस। किससे डिनोट करते हैं उसे? आर से। So R is equal to आएगा 1200 ओहम। तो according to Ohm's law triangle याद करो और बताओ मुझे आई का फॉर्मूला क्या आएगा? I is equal to V by R, तो वी का वैल्यू 220, आर का वैल्यू 1200, तो इसका आंसर आएगा 0.18 एम्पियर, लाइक that. और दूसरा क्वेश्चन है, अब दूसरे क्वेश्चन में भी वैसा ही कुछ बीट दिया है, वोल्टेज दिया है 220 वोल्ट, ओके, और करंट दिया है 100 ओम, ठीक है, तो इसका आंसर आ गया 2.2 एम्पियर। तो ये एग्जांपल समझने के लिए दिया आपको। पहले एग्जांपल में देखो, पहले और दूसरे एग्जांपल में क्या कॉमन है? पोटेंशियल डिफरेंस we, लेकिन क्या चेंज हो रहा है? रेजिस्टेंस। तो जिस वायर का या फिर जिस फिनोमिनॉन का रेजिस्टेंस ज़्यादा है उसका करंट कम होता है, ओके, और जिसका रेजिस्टेंस कम है उसका करंट ज़्यादा होगा। तो यही बीट आपको समझाने के लिए ये न्यूमेरिकल दिया है। इसके बाद नेक्स्ट है the potential difference between the terminals of an electric heater is 60 volt when it is draw current of 4 ampere from the source. What current will the heater draw if the potential difference is increased to 120 volt? ठीक है, तो अब यहाँ पर दो केस दिए। पहले केस में आपको वोल्टेज दिया है 60 वोल्ट और करंट दिया है 4 एम्पियर। तो इस केस में हम रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं, क्योंकि पहले केस में जो, अ, इलेक्ट्रिकल हीटर है वही दूसरे केस में सिर्फ हम पोटेंशियल को बढ़ा रहे हैं 60 वोल्ट से 120 वोल्ट में। तो हमें सेकंड केस में अगर पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो उस केस का हमें रेजिस्टेंस पता होना ज़रूरी है। इस कारण हम फर्स्ट केस से रेजिस्टेंस निकाल रहे हैं। तो फर्स्ट केस में रेजिस्टेंस क्या आएगा? V by I, sixty by four, that is आ जाएगा 15 ओम। तो यही रेजिस्टेंस हमें दूसरे केस में अब यूज़ करना है जब हम उसका वोल्टेज बढ़ाने वाले तब, ओके।
तो उसका हमने वोल्टेज बढ़ा दिया, अब 60 का 120 हो गया तो वी का वैल्यू 120 वोल्ट, लेकिन आर का वैल्यू तो उतना ही होगा। रेजिस्टेंस वोल्टेज बढ़ने या कम होने से चेंज नहीं होता है क्योंकि वो कांस्टेंट है, ठीक है। इस वजह से आर का वैल्यू 15 ओम ही आएगा पहले केस में भी और दूसरे केस में। तो इस केस में करंट क्या आएगा, I is equal to V by R, तो 120 बाई 15 आंसर आ जाएगा 8 एम्पियर। ओके, तो ये रहेगा फाइनल आंसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है रेजिस्टिविटी का क्वेश्चन, याद रखना इसे। Resistance of a metal wire of length 1 metre is 26 ohm at 20 degree Celsius. If the diameter of the wire is 0.3 millimetre, what will be the resistivity of the metal at that temperature. ठीक है, रेजिस्टिविटी निकालना हमें using the table of resistivity predict the material. तो वो मटेरियल कौन सा रहेगा ये हमें प्रिडिक्ट करना है रेजिस्टिविटी टेबल से। तो सबसे पहले रेजिस्टेंस दिया है 26 ओम, तो लिख लेते हैं हम given data R is equal to 26 ohm. उसके बाद डायमीटर दिया है 0.3 मिलीमीटर, तो 0.3 मिलीमीटर है तो क्या हम इसे लिख सकते हैं 3 into ten raise to minus four millimetre. देखो मिलीमीटर का कन्वर्जन अगर मीटर में किया तो ten raise to minus three होता है और ये पॉइंट थ्री है, अगर इसे हम 3 लिख दें तो अनदर एक माइनस वन आएगा, माइनस वन और माइनस थ्री बन जाएगा माइनस फोर। ओके, लेंथ दिया है 1 मीटर, तो अब हमें रेजिस्टिविटी निकालना है, तो rho is equal to R A by L. तो यहाँ पर मेटल का वायर दिया है तो वायर का शेप सिलिंड्रिकल होता है, इस कारण सिलेंडर का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, तो इस वजह से ए का वैल्यू पाई आर स्क्वायर पुट कर दिया। सो 26 इंटू पाई का वैल्यू पाई रहेगा इंटू आर का स्क्वायर। अब यहाँ पर डायमीटर दिया है तो इसे 2 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो इस वजह से three by two into ten raise to minus four का whole square divide by length का वैल्यू 1 है तो 1 आ जाएगा। तो सब वैल्यूज पुट कर दिए, करते करते फाइनल आंसर आ गया one point eight four into ten raise to minus six ohm. Okay, तो अब, अब ये वैल्यू आप कंपेयर करो जो रेजिस्टिविटी का टेबल मैंने आपको पहले बताया था उससे, तो आपको ये समझ में आएगा कि अबव मटेरियल कंडक्टर है। क्यों? क्योंकि इसका रेजिस्टिविटी किसके और किसके बीच है, ten raise to minus eight to ten raise to minus six के बीच में, इस वजह से ये क्या रहेगा, कंडक्टर। आ रहा है समझ में? तो याद रखना जनरली कंडक्टर्स का resistivity ten raise to minus eight to minus six के बीच में लाई करता है। सेमी कंडक्टर का minus four to plus four, या हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, याद रखा तो चलेगा, नहीं भी रखा तो भी चलेगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं। लेकिन इंसुलेटर आ सकता है, इंसुलेटर का रेजिस्टिविटी होता है ten raise to ten to ten raise to fourteen. Okay, और ये सब वैल्यूज कितने टेम्परेचर पर है, 20 डिग्री सेल्सियस पर। अब लास्ट क्वेश्चन है, a wire of a given material having length L and area of cross section A has a resistance of 4 ohm. What would be the resistance of another wire of the same material having length L by 2 and area of cross section 2A? तो फर्स्ट वायर के लिए क्या दिया है उन्होंने, लेंथ एल दिया है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना दिया है ए, ठीक है, और रेजिस्टेंस कितना दिया है उसका 4 ओम। तो resistance R is equal to क्या होता है, rho into L by A, resistance का ये जनरल फॉर्मूला है, okay, in terms of resistivity. तो देखो आप इसका वैल्यू उन्होंने ऑलरेडी दिया है 4 ओम, ठीक है। अब उनका क्या कहना है कि ठीक है अनदर कंडीशन क्या दिया है, what will be the resistance of wire, तो दूसरे वायर का रेजिस्टेंस निकालना है जो सेम मटेरियल से बना है जो पिछला वायर बना था। ओके, और उसका लेंथ सिर्फ एल बाई टू है और एरिया कितना है टू है, ठीक है। तो अब सेम मटेरियल इस कारण रेजिस्टिविटी पहले कंडीशन में रो रहा तो इस कंडीशन में भी रो ही आएगा, ठीक है। अब देखो लेंथ उसका एल बाई टू हुआ, इस कारण एल की जगह एल बाई टू लिया और एरिया की जगह टू है, तो इसका फाइनल आंसर आ गया, ये टू और ये टू मल्टीप्लाई होगा तो one by four into rho into L by A. लेकिन rho into L by A का वैल्यू बताओ मुझे क्या है, फोर ओम, या फिर उसे हम आर वन पुट कर सकते हैं। इस कारण मैं अगर वैल्यू पुट कर दूं यहाँ पर rho into L by A का, और वो कितना पुट करने वाले हम आर वन, तो फाइनल आंसर आ जा क्या आ जाएगा R two is equal to R one by four, और आर वन का वैल्यू अगर हम फोर ओम पुट करते तो इसका आंसर आएगा final one ohm. So this is the final answer of question. Okay, अब नेक्स्ट बीट है, अगर ये पूरा लेक्चर आपको समझ में आ गया तो इन सवालों के जवाब आपको ज़रूर देते आएगा, तो ये ट्राई करो आप। नेक्स्ट लेक्चर देखने से पहले ज़रूर इस टास्क को आप कंप्लीट कीजिएगा, तभी आपको नेक्स्ट लेक्चर समझ में आ जाएगा। अगर किसी को कुछ दिक्कत रहा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताएगा कि आपको किस प्रॉब्लम में या किस बीट में दिक्कत है, मैं ज़रूर उसका आंसर देने की कोशिश करूँगा। Okay, so thank you.